भाइयों, इससे पहले की कथा वॉल्यूम नंबर 1 में आप सुन चुके हैं। भाई राजू जब दीपा को मेला में सामान और मिठाई जब उसे दे जाता है तो दीपा जब अपने घर जाती है, माँ ने जैसे ही दीपा को देखा है तो उसने दीपा को गलत समझा और मार मार के पूछने लगी है, बोल बेहा तू ये लड्डू कहाँ से लाई, और अगर तू नहीं बताएगी तो तुझे मैं ऐसे ही मारती रहूंगी और तुझे खाना नहीं दूंगी। भाइयों, आज दीपा रो रो के अपनी मैया से कहने लगी, मैया मैया ऐसे मैंने कुछ नहीं किया है, माँ माँ मुझे मत मारो। और रो के क्या बोली है, दीपा बोली बात सुनो मेरी माता तुम्हें बतलाऊं, तुम कहो मातरी मौसी में ऐसी मैया नाऊं। दीपा कहने लगी, माँ माँ तुम जैसा मुझे समझ रही हो मैं वैसी नहीं हूँ माँ, माँ मुझे मत मारो माँ। अरे मैं ऐसी ना हूँ कि मैया ना हूँ, कि ऐसी ना हूँ कि मैया ना हूँ, तुम कहो माँ तरी मोसे मैं ऐसी हत ना हूँ। कसम प्रभु की खाऊं तुम्हें समझाऊं, चरण सिर नाऊं चरण सिर नाऊं, मैया तेरे हा हा जननी खाऊं, मैया तेरे में हा हा जननी खाऊं। लेकिन भाइयों, दीपा की बात पर उसे विश्वास नहीं हुआ। और इसी बीच भाइयों सुंदरलाल खेतों पर से जब लौट करके आता है तो अपनी बिटिया को रोते हुए देखा है। तो जैसे ही बिटिया ने अपने पिता को देखा है तो भाग करके अपने पिताजी के पास गई और जाकर के अपने पिता के गले से लिपट गई। कहने लगी, पिताजी पिताजी माँ मुझे मार रही है पिताजी। और रो रो के दीपा क्या बोली है, बाबुल मेरी बात सुनो, दीपा रुदन मचाया है, बाबुल मेरी बात सुनो, दीपा रुदन मचाया है।
बाबुल मेरी बात सुनो, दीपा रुदन मचाया है। अरे मैया बनी निर्मोही, मैया बनी निर्मोही, मुझे दोष लगाया है। आज दीपा रो रो के अपने पिताजी से कहने लगी, पिताजी पिताजी पिताजी, माँ मुझे मार रही है पिताजी, और मुझे दोष भी लगाया है पिताजी। बबला तेरी बगिया की मैं तो एक चिड़िया रे, बबला तेरी बगिया की मैं तो एक चिड़िया रे, पर मैया निर्दयी बन के यह हाल बनाया है। पर मैया निर्दयी बनकर यह हाल बनाया है। मैया बनी निर्मोही, मुझे दोष लगाया है। गर मेरी मैया होती तो गले से लगा लेती। पिताजी अगर मेरी माँ होती तो मुझे गले से लगा लेती, ये मुझे कितने जोर से मार रही हैं पिताजी। मेरी मैया होती तो गले से लगा लेती, याद आती मुझे मैया, याद आती मुझे मैया, गला मेरा भर आया है। याद आज दीपा कहने लगी, पिताजी पिताजी माँ मुझे बहुत मार रही है पिताजी। क्यों ना मुख से बोलो बिटिया तेरी रोती है। क्यों ना मुख से बोलो बिटिया तेरी रोती है। Sadhna Sadhna में, Sadhna Sadhna में आज दिल घबराया है। मैं बन निर्मोही मुझे दोष लगाया है। भाइयों, आज सुंदरलाल कहने लगा, बेटी तुम धैर्य धारण करो, हम तुम्हारी मैया से कहेंगे उसने ये तेरा हाल कैसे बनाया। भाइयों, सुंदरलाल अपनी पत्नी उमा से कहता है कि तुमने मेरी बेटी दीपा का ये क्या हाल कर दिया है। भाइयों, तो इस पर उमा सुर्ख डोरे आंखों में लाकर कहती है, तेरी बिटिया ने जुल्म किए हैं। और क्या कहने लगी है, तेरी बिटिया जुल्म गुजारे बालम डारे बदरा फार। आज उमा अपने पति सुंदरलाल से कहने लगी है, स्वामी तुम्हारी इस दीपा ने तो जौहर ही कर दिया। प्यारी बिटिया जुलम गुजारे बालम डारे बादर भार, डारे बादल भार यो स्वामी डारे बादल भार। हाँ तेरी बिटिया जुलम गुजारे बालम डारे बादल भार। और क्या बोली है उमा, बेहा गई आज मेला में तुमसे कहूँ उचार।
कहने लगी आज दीपा मेला में गई थी और उसने क्या किया है, सुनो। बेहा गई आज मेला में तुमसे कहूँ उचारी, लवली पाउडर और लिपस्टिक डिब्बा लाई छिनार, सुनियो प्रीतम सुनियो प्रीतम बचन हमारे डारे बादर फार। तेरी बिटिया जुल्म गुजारे बालम डारे बादर बार। और क्या बोली है? अरे डारे बादर फार पप्पू जी डारे बदरा फार, तेरी बिटिया, हाँ तेरी बिटिया जुल्म गुजारे बालम डारे बादल फार। और क्या बोली उमा? पूछ पूछ के मैं पियारी बोली नहीं लवार। उमा कहने लगी स्वामी मैं से पूछ पूछ के हार गई, उसने मुझे बताया नहीं ये लड्डू और ये सारा सामान इसे किसने दिलवाया है, ये मुझे बता नहीं रही है। पूछ पूछ के मैं पियारी बोली नहीं लवार, कहाँ से लाई मिठाई सारी जान बनाओ यार। Sadhna, अरे Sadhna ने बोले उचारे डारे बादर फार। तेरी बिटिया जुलम गुजारे बालम डारे बादर फार। अरे डारे बादल फार गुड्डू जी डाले बादर फार, तेरी बिटिया, हाँ तेरी बिटिया जुलम गुजारे बालम डारे बादल फार।
भाइयों, उमा ने अपने पति से जब सारी हकीकत बताई है, मगर बाप ने दीपा के प्रति कोई ऐसा प्रेम नहीं दर्शाया जिससे उस बिटिया के दिल में शांति आ जाती। भाइयों, उस बेचारी को कमरा में बंद करवा दिया। आज उसके दिल पर क्या गुजर रही है और हुआ क्या है, सुनो। कर दो कमरा बंद, बड़ी छल छंद हती महतारी, सौतेली मैया बन गई रे आज हत्यारी। आज उसने दीपा को कमरा में बंद कर दिया है। अरे आज हत्यारी, आज हत्यारी बनी हत्यारी, सुनो हत्यारी, सौतेली मैया बन गई रे आज हत्यारी। दीपा भीतर रोए काय को मोई रहे हो मारी, रहे हो मारी, भूखन से निकले प्राण रे जावे जान हमारी, भूखन से निकले प्राण रे जावे जान हमारी। उमा ललकार के कहती है, तू बता ये सारी चीजें तू कहाँ से लाई है, किसने तेरे लिए खरीदी है? कमीनी, तूने बाप की नाक कटवा दी, तू रोटी मांगती है, तुझे मैं रोटी दूंगी। भाइयों, जंगला के पास सूखी रोटी उसकी सौतेली माँ ने जब रख दी है, उसकी किस्मत में शायद वो रोटी नहीं थी। इसी बीच में एक कुत्ता आया और उस रोटी को भी ले गया। भाइयों, देखो उसकी किस्मत कैसी है। देखी हाल दीपा तब रे गाही भर के रोई, आज जब कुत्ता उस रोटी को भी ले गया तो दीपा रोने लगी है, कहने लगी है, प्रभु देखी हाल दीपा तबरे गए भरी रोई, रोटी ले गो कुत्ता रे, अरे रोटी ले गो कुत्ता रे, ना दुनिया में कोई। महाराज बेचारी अंदर रैया रोई, मैया मोकू आज निकालो क्यों तारा भाई रही मोई। जननी में तेरे पैया पड़ू जुलम के मत बादर फारो, जननी में तेरे पैया पड़ू जुलम के मत बादर फारो, मत बादर फारो, ओ मैया मत बादर फारो, जननी में तेरे पैया पड़ू के भैया। मगर भाइयों, सौतेली माँ का अत्याचार बढ़ता गया और वह अपने पति से कहती है, पीले कर दो हाथ को, सुनो पिया मेरी बात, नए नाक कटावे लाडली तुम्हें आज समझात। भाइयों, अपने पति से उमा कहने लगी है कि तुम इसके हाथ पीले करा दो, अन्यथा ये तुम्हारी नाक को कटवा देगी। भाइयों, अपनी पत्नी उमा की बात सुनकर वह दीपा के पीले हाथ कैसे करे। पैसा इतना नहीं था कि वो विवाह अच्छी तरह से हो जाए। भाइयों, हुआ क्या सुनो। करी रहो सोच अपार, जिगर में ख्याल अजब आओ, दीपा के हित में तनिक सुख को नहीं देख पाओ। दीपा के हित में तनिक सुख नहीं देख पाओ।
गांव गांव पर ढूंढन जावे, लेकिन दहेज की मांग आज सुंदर को ठुकरावे, लेकिन दहेज की मांग आज सुंदर को ठुकरावे। भाइयों, जहां भी सुंदर लाल दीपा के लिए लड़का देखने के लिए जाता है तो भाइयों इतनी धन दौलत नहीं है, कोई द्वार पर बैठने नहीं देता है, तो बेचारा चला आता है। कर्म की गति न जाती है, जान नए गति न जाती है, क्या से क्या कर दे Sadhna मन घबराती है, गति अब क्या करवाती है। भाइयों सुंदरलाल शहर शहर गांव गांव जब वर ढूंढने जाता है, मगर दहेज की मांग उसे कचोड़ रही है। भाइयों, दहेज लोग ज्यादा मांगते हैं तो बेचारा लौटकर घर आ जाता है। तो उसका दोस्त गोपाल बताता है कि एक लड़का मेरी सीध में है, और भाइयों उन्होंने उस लड़का को देखा है तो पसंद हो गए हैं और जाकर के अपनी पत्नी को बताया है कि लड़का तो ठीक है मगर दहेज ज्यादा मांग रहा है। भाइयों इधर क्या होता है सुनो। मामा के यहाँ से राजू जब आया है, बंद लखी कमरा में बहन घबराया है। जैसे ही राजू अपने मामा के यहाँ से पढ़ कर के आया है, मामा के यहाँ से राजू जब आया है, बंद लखी बहना कमरा में घबराया है। भाइयों, जैसे ही राजू ने अपनी बहन दीपा को कमरा में बंद देखा है तो पूछने लगा है, बहन क्या हाल हुआ तेरा बदन गौ को मिलाई, पूछने लगा है बात क्या है बहन, क्या हाल हुआ तेरा, तेरा बदन गो को मिलाई, किस बेदर्दी ने बहना तुझ पे ये मार लगाई, बदन करवाया है। राजू कहने लगा है बहन किस बेदर्दी ने तुझे इसमें बंद करवाया है, किस बेदर्दी ने बहना तुझ पे ये मार लगवाई, बंद करवाया है। मामा के यहाँ से राजू जब आया है, बहना ने गिरा सुनाई, तुम सुनियो मेरे भाई। भाइयों, दीपा अपने भैया को बताने लगी है, भैया बहना ने गिरा सुनाई, तुम सुनियो मेरे भाई, मैंने तेरी कसम निभाई, मेला की बात छिपाई, जियायत तड़पाया, मामा के यहाँ से राजू जब आया। भाइयों, कमरे में बंद दीपा अपने भैया राजू से कहने लगी, भैया भैया राजू, मैंने तेरी कसम को निभाया है भैया, मैंने वो मेला वाली बात नहीं बताई भैया, उसके खातिर माँ ने देखो मेरा ये क्या हाल बना दिया है। हालत पर राजू रोता, तेरा बहन ये सोता, हालत पर राजू रोता, तेरा बहन नसीबा सोता। राजू कहने लगा बहन तेरा नसीबा ही इतना खराब है, दुनिया में ये क्या होता, Sadhna ही आयत रोता, बचन यत फरमाया, मामा के यहाँ से राजू पढ़ के आया।
राधा रानी की जय, महारानी की जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बरसाने में धूम मचावे, बरसाने में धूम मचावे। प्यारी की जय मतबारी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। सारे जग से न्यारी राधा, कटती है सुमिरे सब बाधा। कटती है सुमिरे सब बाधा। जय रानी की जय, उन रानी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय।
राधा रानी की जय, महारानी की जय। राधा रानी की जय, महारानी की जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। बोलो बरसाने वाली की जय जय जय। राधा जी की लीला न्यारी, राधा जी की लीला न्यारी, राधा जी की लीला न्यारी। सुमिरो राधा रानी की जय, बोलो रानी की जय, राधा रानी की जय, बोलो रानी की जय, राधा रानी की जय। तारा है सारा जमाना, प्रभु हमको भी तारो। तारा है सारा जमाना, प्रभु हमको भी तारो। हमको भी तारो प्रभु हमको भी तारो, हमको भी तारो प्रभु हमको भी तारो। तारा है सारा जमाना, प्रभु हमको भी तारो। हमने सुना है प्रभु मीरा को तारा, हमने सुना है प्रभु मीरा को तारा। जहर का करके बहाना, प्रभु हमको भी तारो। जहर का करके बहाना, प्रभु हमको भी तारो। तारा है सारा जमाना, प्रभु हमको भी तारो। तारा है सारा जमाना, प्रभु हमको भी तारो।
हमने सुना है नाथ नरसी को तारा, हमने सुना है नाथ नरसी को तारा, बात का करके बहाना प्रभु हमको भी तारो, बात का करके बहाना प्रभु हमको भी तारो। तारा है सारा जमाना प्रभु हमको भी तारो। हमने सुना है प्रभु द्रौपदी को तारा, हमने सुना है प्रभु द्रौपदी को तारा, चीर का करके बहाना प्रभु हमको भी तारो। चीर का करके बहाना प्रभु हमको भी तारो। तारा है सारा जमाना प्रभु हमको भी तारो। भाइयों, इधर राजू अपनी बहन को रोते से चुप करता है, तरह तरह से धैर्य बंधा रहा है, मगर एक दिन वह अपनी बहन को चुपके चुपके रोटी देता है। राजू की माँ ने जैसे ही उसे राजू को देखा है तो राजू को पकड़ लिया है और क्या किया है उसने, अरे बेटा मैं मार लगाई। भाइयों, उसने राजू को पकड़ लिया है और उसमें पिटाई लगाने लगी है। अरे बेटा मैं मार लगाई और तब सुंदर गौ है आई। अरे बेटा लो तुरंत बचाई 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 बचाई, हाँ, और अपनी पत्नी समझाई, और अपनी पत्नी समझाई। भाइयों, सुंदरलाल ने राजू को पिटता हुआ देखा है तो सुंदरलाल कहने लगा कि तुम राजू को क्यों मार रही हो, शांत हो जाओ और मेरी बात सुनो। और सुंदरलाल अपनी पत्नी से क्या बोला है,
क्या बोला?
हम शादी तय कर आए रे उमा सुनो बानी। सुंदर अपनी पत्नी से कहने लगा है, उमा मैं दीपा की शादी तय कर आया हूं, लेकिन बात एक है। कौन सी सुनो। पर पैसा दहेज को ज्यादा है, बिगड़ी है रूहानी। महाराज मांग रहे सभी सुनो सामान, 1 लाख नगदी कह रही और सुनो हमारे बयान। कैसे शादी अपनी बिटिया की पैसा बिन रचवावे, कैसे शादी अपनी बिटिया की पैसा बिन रचवावे, पैसा बिन रचवावे, अरे पैसा बिन रचवावे, कैसे शादी अपनी बिटिया की। भाइयों, सुंदरलाल बोला, उमा पैसा तो नहीं है, फिर भी कुंवारी कन्या घर में रखना अच्छी बात नहीं है। वह शादी वाला ज्यादा पैसा मांग रहा है, सामान मांग रहा है, कूलर, फ्रिज, टीवी, पंखा, अलमारी, वॉशिंग मशीन तथा और 1 लाख रुपया नगद मांग रहा है। उमा तुम्हारी राह क्या है? और वैसे भी एक लड़की है, उसकी अच्छी शादी हो जाए तो अच्छी बात है। तो भाई हुआ क्या, धर गिरवी घेत विवाह के हेत सुनो मेरी प्यारी, बिटिया की शादी कर दे गोरी, सुनियो बात हमारी।
सुंदरलाल अपनी पत्नी उमा से कहने लगा, उमा अगर खेत गिरवी रख के बिटिया की शादी कर दे तो भाई उमा ने कुछ नहीं कहा। सुनो, अरे का सुनियो बात हमारी, का बात हमारी, का बात हमारी, का बात हमारी, बिटिया की शादी कर दे गोरी, सुनियो बात हमारी। देवो बात बताई सुनो चितलाई, ये अरज हमारी, ये अरज हमारी, तुम देवो सलाह बताई जो होई तुम्हारी, तुम देवो सलाह बताई जो होई तुम्हारी। भाइयों, अपने पति की बात सुनकर उस दिन तो उमा चुपचाप रही, उसने कुछ नहीं कहा और शादी के लिए हाँ कह दिया। और बाद में सोचने लगी कि अगर खेत गिरवी रख जाएगा तो मेरा बेटा राजू क्या खाएगा, उसके लिए तो कुछ नहीं बचेगा। और सोचने लगी है क्या, शादी के हित में खेत गया, सोचने लगी है शादी के हित में खेत गया तो मेरी हो जाए ख्वारी। उमा सोचने लगी है कि अगर खेत गिरवी रख जाएगा तो फिर मेरा क्या होगा, मेरे बच्चे का क्या होगा। शादी के हित में खेत गया तो मेरी हो जाए ख्वारी, राजू बेटा पढ़ना पाए, हाय उमरिया है वारी।
राजू बेटा पढ़ ना पाए, हाय उमरिया है बारी। और क्या सोचने लगी है, कैसे कटे जिंदगी बाकी, रो रो के हम मर जावेंगे, बैरिन लेके पैसा जावे, हम कैसे जीव पावेंगे। बैरिन लेके पैसा जावे, हम कैसे जी रह पाएंगे। हाय विधाता हमें उबारो, अरे तू ही जग का माली है, कर दे प्रभु जी आए हमारी बगिया की अजियो प्रभु रखवाली है। कर दे प्रभु जी आए हमारी बगिया की रखवाली है। भाइयों, सोच समझकर उसने अपने पति को शादी के हित में सामान लाने को कहा। भाइयों, सुंदरलाल अपनी बेटी को देख करके सोच रहा है, क्या सोच रहा है सुनो। ये लहरीदार चुनरी माथे पे डाल के, ये लहरीदार चुनरी माथे पे डाल के, दुल्हनी बनेगी बिटिया घूंघटा निकाल के, दुल्हन बनेगी बिटिया घूंघटा निकाल के।
आज सुंदरलाल सोच रहा है कि अब मेरी बिटिया की शादी हो जाएगी, और क्या सोच रहा है, सामा लेकर मैं जाऊंगा टीका जाई चढ़ाऊं, हाँ टीका जाई चढ़ाऊं, अपनी बेटी के अंगना में पीले हाथ कराऊं कराऊं, बैठाऊंगा डोली में बिटिया संभाल के, दुल्हन बनेगी बिटिया घूंघटा निकाल के, दुल्हन बनेगी बिटिया घूंघटा निकाल के। सोच समझ कर तब सुंदर जी सामा को ले आया, मन में अति हर्षाया। बड़ी धूम से निज बेटी का टीका जाई चढ़ाया चढ़ाया, Sadhna आगे जावे, Sadhna आगे जावे, राज देख भाल के, दुल्हनी बने है बिटिया घूंघटा निकाल के, दुल्हन बनेगी बिटिया घूंघटा निकाल के।
भाइयों बहनों, इस प्रकार सुंदर विवाह की सामा लेकर हितु नातेदारों के साथ टीका चढ़ा देता है और बारात बड़ी धूमधाम से उधर आती है। इधर दीपा दुल्हनिया अंगना में बनाई जा रही है, सखियां सजाती जा रही हैं और गीत गा रही हैं। कौन सा सुनो। मड़े तेरी ओट लाड़ो ने केस सुखाए, मड़े तेरी ओट लाड़ो ने केस सुखाए। बबुला सुगड़ बर ढूंढो हाय सो बर ढूंढो, मैया लेगी कन्या दान लाड़ो ने केस सुखाए, मैया लेगी कन्या दान लाड़ो ने केस सुखाए। मैया सुगड़ बर ढूंढो हाय सो बर ढूंढो, मैया सुगड़ बर ढूंढो हाय सो बर ढूंढो, भाभी लेगी कन्या दान लाड़ो ने कैसे सुखाए, भाभी लेगी कन्या दान लाड़ो ने कैसे सुखाए। मड़े तेरी ओट लाड़ो ने कैसे सुखाए।
भाइयों, इधर तो सखियां बरनी गा रही हैं और उधर उधर दीपा की बारात बैंड बाजों के साथ बड़ी धूमधाम से आ रही है। और भाइयों बड़ी जोर से बाजे बज रहे हैं, लेकिन बाजे तो बज रहे हैं लेकिन गुड्डू भैया को कुछ सुनाई नहीं दे रहा है, वो तो पड़े पड़े सो रहे हैं। भाइयों इधर राजू अपनी बहन की सुंदरता लग करके बहुत खुश है और क्या सोच रहा है, बहन हमारी छोड़ हमें जो तुम ससुरे को जाओगी, अपने भैया को छोड़ के रोता कैसे बहना जाओगी। अपने भैया को छोड़ के रोता कैसे बहना जाओगी। आज राजू कहने लगा, बहन बहन तुम हमें छोड़ के चले जाओगी, मेरी प्यारी बहना तुमने जीवन में ना सुख देखा है, तेरे प्यारे भैया के दिल रह गया यही परेखा है। तेरे भैया के दिल में ही रह गया यही परेखा है। भाइयों इधर तो राजू अपनी बहन से कह रहा है और इधर सभी सखियां सजा रही हैं। कैसे सुनो। सखियां रही सजाए कि खुशी मनाई सुनो सब भाई, इत सौतेली मैया ने रे करी खूब चतुराई। अरे करी चतुराई खूब चतुराई, करी चतुराई खूब चतुराई, इत सौतेली मैया ने रे करी खूब चतुराई। भाइयों इधर उस सौतेली माँ ने क्या किया है सुनो। पानी में जहर मिलाई रही किस आई चे चाल चलाई के चाल चलाई, दीपा बेटी कुमारन को आज रही भैराई। दीपा बेटी कुमारन को आज रही भैराई।
भाइयों, जब दीपा की शादी हो रही है तो उमा विचार कर रही है कि अगर सारा पैसा हमारा दहेज में ही चला जाएगा तो फिर हमारे घर का क्या होगा, हमारे बच्चे क्या खाएंगे। आज भाइयों वो जहर घोल करके दीपा के पास गई है और कहने लगी, बेटी तुमने खाना नहीं खाया? दीपा कहने लगी, नहीं माँ मैंने नहीं खाया। कहने लगी, बेटा खाना खा लो, तुमने 2-3 दिन से खाना नहीं खाया है। तो दीपा कहने लगी, माँ मुझे भोजन अच्छा नहीं लग रहा है, अब मैं अपने ससुराल चली जाऊंगी, माँ मुझे अपने गले से लगा लो मैया। भाइयों माँ कहने लगी है, बेटा अभी तुम जा नहीं रही हो, लो पहले शरबत पी लो। और भाइयों उसने गिलास दिया है और हुआ क्या है सुनो। जहर बैरिन ने घोलो, जहर बैरिन ने घोलो, दीपा को रही है पिलाई। भाइयों आज वो गिलास लेकर के आई है कि लो बेटी पानी पी लो, लेकिन वो नहीं समझ सकी दीपा। दीपा ना जानी है बात, करी सौतेली माँ ने घात, के जौहर यति कर डालो, दीपा कुरई है जहर पिलाई, के जौहर। दीपा ने जहर पियो भाई, नसायत रहो बदन छाई, बाप सुंदर तब बोलो, दीपा कुरई है जहर पिलाई। जहर बैरिन ने घोलो, दीपा कुरई है पिलाई।
भाइयों, जब उस सौतेली माँ ने दीपा को जब जहर पिला दिया है, जब सभी लोग मंडप के नीचे आ गए हैं, तो जब दीपा को बुलाया गया है तो दीपा जब गई है भाइयों, तो उसके शरीर में सारा जहर फैल चुका था भाइयों। जाकर के पछाड़ खा के गिर पड़ी है। जैसे ही सुंदरलाल ने देखा है तो अपनी बिटिया को गोदी में उठा लिया, कहने लगा बेटा बेटा तुझे क्या हुआ? राजू पूछने लगा, बहन बहन तुझे क्या हुआ? और भाइयों आज रो रो के दीपा अपने भैया राजू से कहने लगी है, भैया भैया सुनो बात हमारी, अब जाई रही बहने तुम्हारी भैया। राजू भैया अब मैं बच नहीं पाऊंगी भैया, अब मैं तुझे छोड़ के जा रही हूँ। मैंने बात तेरी छिपाई, मेला वाली न बात बताई भैया। और दीपा क्या बोली है भैया? प्राण तेरे हित दे गमाई, गुरुजी अवलियो प्राण बचाई भैया। गुरुजी अवलियो प्राण बचाई, Sadhna रही घबराई भैया। प्रभु धन तेरी प्रभुताई, तेरी लीला समझ नहीं आई भैया। भाइयों, इस तरह से उस दीपा बहन ने अपने प्राणों को त्याग दिया। और देखिए भाइयों, उस सौतेली माँ का अत्याचार किस तरह से उस नालायक ने उस बच्ची का अपने हाथों से मरण कर दिया। भाइयों,